2025 का विधानसभा चुनाव जदयू का रिवाइवल है। अगर वो रिवाइव कर गया तो वेल एंड गुड, और नहीं कर गया तो भी आप समझ लीजिए कि सेवा समाप्त। आप 24 के जो, जो ही राजनीतिक लोग हैं जो कह रहे हैं कि 24 के चुनाव में नीतीश जी रिवाइव कर गए, हम पर्सनली नहीं मानते हैं। Chirag Paswan वो आदमी है जो कहते हैं कि ना खेलब ना खेले देव, खेलवे बिगाड़ देव, वो ये है। मतलब वो जदयू के साथ क्या कर लिए। 2020 में अगर Chirag Paswan का इतने वोट था तो Chirag Paswan दस गो सीट अपना विधानसभा में ले आते, इतना आदमी को चुनाव लड़वाए, लेकिन क्या उनका जीता? एक जीता वही जदयू में चला गया। इससे क्या मालूम चलता है? इससे मालूम चलता है कि Chirag Paswan, मुकेश सहनी, उपेंद्र कुशवाहा, Jitan Ram Manjhi, रामविलास पासवान जी, रामदास अठावले जी, पूरे देश में ऐसे नेताओं को जोड़ लीजिए, ये लोग वही है कि ना खेलब ना खेले देव, खेलवे बिगाड़ देव। जी वो सर्वे भी करवा रहे हैं कि जदयू के आरजेडी के साथ चुनाव लड़ना सही है कि भाजपा के साथ। ये सुने हम। अभी तो हम ये भी कंफर्म नहीं है, या आप भी नहीं है, या देश नहीं है कि नीतीश कुमार किसके साथ चुनाव लड़ेंगे, वो कब पलट के कहां भाग जाए आपको पता है। कोई है जो कह दे कि गारंटी ले रहे हैं हम? तेजस्वी यादव बड़ा बढ़िया सवाल पूछते हैं कि मोदी चाचा बताइए कि नीतीश जी का गारंटी लीजिएगा, तो नीतीश जी का तो कोई गारंटी नहीं है। 2015 में तो तिरपन सीट पर ही लोग सिमट गए थे भाजपा वाले, जब आरजेडी और जदयू महागठबंधन हुआ था, पहली बार लालू नीतीश साथ में आए थे। तो बहुत तरह का बात है, लेकिन इस बात का सीधा मतलब यह है कि जदयू के मन में इस बात का डर है कि हम अच्छा परफॉर्म 2020 में नहीं कर पाए थे, और इसी बेसिस पर जब सीटों का बंटवारा होगा तो हो सकता है कि भाजपा का जो केंद्रीय नेतृत्व है वो हमको सीट ज्यादा ना दे। नीतीश कुमार फिर से कहीं और जा सकते हैं और नीतीश कुमार स्वयं जाना नहीं चाहते होंगे, इसीलिए अब उबलवाना शुरू कर दिए। नीतीश कुमार कुछ नहीं बोलते हैं, दो चार गो पांच गो लोग रखे हैं, लल्लन बाबू हुए, संजय झा हुए, उमेश कुशवाहा हुए, अशोक जी हुए, ये लोग बोलते हैं। नीतीश जी चुप रहते हैं, जब कुछ होता है तो कहते हैं हम कहां बोले थे, यही तो बोले थे। और भाजपा का गोटी यह है कि हमको कैसे भी ज्यादा से ज्यादा विनिंग सीट लाना है, और भाजपा इस बात का सर्वे करवा रही है कि कौन कौन से सीट पर मेरा प्रतिशत ज्यादा है, प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग ज्यादा है। अगर प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग ज्यादा है तो भाजपा अपना जान लगा देगी कि वो सीट उसको मिल जाए, ताकि नीतीश कुमार कभी भविष्य में भागते हैं तो फिर जोड़ घटाव करके भाजपा अपना सरकार कम से कम बचा सके।
बिहार विधानसभा चुनाव 2025 में लगभग अभी एक साल का समय बाकी है, लेकिन उसके बावजूद एनडीए में सीटों को लेकर के रस्साकस्सी शुरू हो गई है और एनडीए के तमाम दल जो है इस बात का दावा कर रहे हैं कि उनको कितनी सीटों पर चुनाव लड़ना है। और आज हम इसी मुद्दे पर बातचीत करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि एनडीए की ये जो खींचातान है ये किस ओर जाएगी और इसका निष्कर्ष क्या निकलेगा। लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है। आप जनता जंक्शन देखना शुरू कर चुके हैं और हमारे साथ मौजूद है प्रशांत राय। सबसे पहले भैया स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
मेरा पहला क्वेश्चन है कि जनता दल यूनाइटेड की तरफ से ये बयान आया है कि नीतीश कुमार जो है वो बड़े भाई की भूमिका में रहेंगे, जनता दल यूनाइटेड बड़े भाई की भूमिका में रहेंगे, तो इसका अर्थ क्या है? क्या नंबर वन पार्टी बन के जाना चाहती है बिहार विधानसभा में नीतीश कुमार की पार्टी?
अर्थ यही है कि वो लोग इस बात का प्रेशर बना रहे हैं और इसीलिए आप बात समझिएगा, दो खेल हुआ था 2020 में, आपको हम याद दिलाते हैं। पहला खेल हुआ था जदयू के साथ। जदयू ने चुनाव लड़ती है बराबर सीट पर और जीतती है चौवालीस सीट। अगर यही जदयू चौवालीस से ज्यादा सीट जीती होती तो भाजपा और जदयू मिलकर जो सरकार बनाए हुए हैं, तो बार बार जो हवा उठता है कि पांच गो विधायक तेजस्वी यादव काट लेंगे और सीएम बन जाएंगे, तो ये हवा नहीं उठता, ये पहला बात। दूसरा खेल हुआ तेजस्वी यादव के साथ, कांग्रेस को सीट दिया गया बहुत ज्यादा, जीत कराए मात्र उन्नीस सीट और तेजस्वी यादव उनके चलते पिछड़ गए। अगर कांग्रेस मात्र पांच सीट एक्स्ट्रा और जीत गई होती तो सरकार बन गई होती तेजस्वी यादव की। तो दो ये खेल हुआ था। अब कांग्रेस भी अपने आप को सर्वाइव करने के लिए इस बात का प्रेशर बनाएंगे तेजस्वी यादव पर कि हमको दीजिए ज्यादा सीट, और उसके साथ साथ जदयू और भाजपा को यह कहेगी कि भाई साहब हम हार गए तो क्या हुआ, हमारा रिकॉर्ड चेक करिएगा तो हम पहले भी जीत कर आए हैं। और बहुत बात है, 2005-10 का रिकॉर्ड देख लीजिएगा, 15 का भी देख लीजिएगा, तो आपको समझ में आएगा कि भाजपा का राजनीतिक स्थिति बिहार में कैसा है ग्राउंड पर। 2015 में तो तिरपन सीट पर ही लोग सिमट गए थे भाजपा वाले, जब आरजेडी और जदयू महागठबंधन हुआ था, पहली बार लालू नीतीश साथ में आए थे। तो बहुत तरह का बात है, लेकिन इस बात का सीधा मतलब यह है कि जदयू के मन में इस बात का डर है कि हम अच्छा परफॉर्म 2020 में नहीं कर पाए थे, और इसी बेसिस पर जब सीटों का बंटवारा होगा तो हो सकता है कि भाजपा का जो केंद्रीय नेतृत्व है वो हमको सीट ज्यादा ना दे, या हो सकता है कि बराबर भी ना दे। तो इसीलिए ये लोग अभी से, मतलब अभी चुनाव में डेढ़ साल बचा हुआ है, तो अभी से ये लोग जान के माहौल बना रहा है कि भाजपा वाला इनको सीट दे दे। एक और बात याद रखिए, 2025 का विधानसभा चुनाव जदयू का रिवाइवल है। अगर वो रिवाइव कर गया तो वेल एंड गुड, और नहीं कर गया तो भी आप समझ लीजिए कि सेवा समाप्त। आप 24 के जो, जो ही राजनीतिक लोग हैं जो कह रहे हैं कि 24 के चुनाव में नीतीश जी रिवाइव कर गए, हम पर्सनली नहीं मानते हैं। नीतीश कुमार अकेले लड़के 2024 का चुनाव देख लेते, उनको एक सीट आता तो वो कहते। मोदी के लहर में वो इस बार भी जीते हैं और तेजस्वी यादव हो सकता था जीत जाए, लेकिन नीतीश कुमार अपने दम पर चुनाव अब बिहार में लोकसभा तो कम से कम नहीं ही जीत सकते हैं। लोकसभा का वोट क्यों देगा नीतीश कुमार को कोई? वो कांग्रेस में जाते हैं, वहां से भाग आते हैं। संयोजक कहते हैं बनना है, कब कहते हैं प्रधानमंत्री बनना है, कब कहते हैं ना ना वो लोग ठीक आदमी नहीं है, हम वहां रहबे नहीं करेंगे। तो नीतीश कुमार की राजनीतिक प्रासंगिकता यहाँ पे नहीं है और 24 के चुनाव में नीतीश कुमार का रिवाइवल नहीं हुआ है। हाँ, नीतीश कुमार का रिवाइवल 25 के चुनाव में हो सकता है। अभी तो हम ये भी कंफर्म नहीं है, या आप भी नहीं है, या देश नहीं है कि नीतीश कुमार किसके साथ चुनाव लड़ेंगे, वो कब पलट के कहां भाग जाए आपको पता है। कोई है जो कह दे कि गारंटी ले रहे हैं हम? तेजस्वी यादव बड़ा बढ़िया सवाल पूछते हैं कि मोदी चाचा बताइए कि नीतीश जी का गारंटी लीजिएगा, तो नीतीश जी का तो कोई गारंटी नहीं है। तो ये माहौल इसलिए बन रहा है बेद जी, ताकि भाजपा वालों पर अभी से उनके कान में ये बात जाए कि जदयू वाले ये चाहते हैं कि भाई साहब ज्यादा नहीं तो बराबर कम से कम। अब वो जान के बड़े भाई इसलिए कह रहे हैं ताकि कम से कम ज्यादा का बात तो शुरू करें, ज्यादा तो मिलने वाला नहीं है, सबको पता है, लेकिन बराबर की लड़ाई हो रही है। भाजपा वाले अगर एग्जाम्पल दें, देखिए क्या होता है, किसी बच्चे का अगर आकलन करना हो परिणाम से तो आप उसका पिछला परिणाम उठाते हैं, उसको दिखाते हैं कि बाबू देखो तुमको नंबर कम आया था तो तुम ठीक आदमी नहीं है तो तुम खेलने नहीं जाएगा, तुम दिन भर पढ़ेगा, ऐसा ही होता है। तो भाजपा परिणाम दिखा दे अगर बीस के विधानसभा चुनाव का और कहे कि सर ये देख लीजिए और बताइए, तो सारा उनका जो डेटा चल रहा है अभी कि बारह लोकसभा सीट हम लोग जीते हैं, उसका विधानसभा एक सौ सत्तर होता है, तो हम इस पे सब फेल हो जाएगा। तो दिक्कत यही है, वो लोग चाहते हैं कि भाजपा को प्रेशर में लाएं, भाजपा को कुछ अंट संट बोले, ताकि भाजपा के कान में ये बात जाए कि जदयू वालों को अगर बराबर सीट नहीं मिलेगा तो नीतीश कुमार फिर से कहीं और जा सकते हैं, और नीतीश कुमार स्वयं जाना नहीं चाहते होंगे, इसीलिए अब उबलवाना शुरू कर दिए। नीतीश कुमार कुछ नहीं बोलते हैं, दो चार गो पांच गो लोग रखे हैं, लल्लन बाबू हुए, संजय झा हुए, उमेश कुशवाहा हुए, अशोक जी हुए, ये लोग बोलते हैं। नीतीश जी चुप रहते हैं, जब कुछ होता है तो कहते हैं हम कहाँ बोले थे, यही तो बोले थे, तो वो बच भी जाते हैं, उनका काम भी हो जाता है। तो ये तरीका है बेइज्जती सीट लेने का। और प्रेशर पॉलिटिक्स जो होता है वो ऐन मौके पर होता है, लेकिन इनको जल्दी इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि इनको बहुत सारे निर्णय भी लेना होता है कि कहाँ जाना है, कहाँ माहौल बनाना है, कोई सर्वे करवाना होगा, इसलिए अभी से दिमाग लगा रहे हैं।
चलिए अगला प्रश्न ये है कि अंदर खाने से ये खबरें चल रही है कि जनता दल यूनाइटेड की बहुत सारी विनिंग सीट है जिस पर भारतीय जनता पार्टी दावा कर रही है, कुछ सीटें एक दो ऐसी भी हैं जिस पर Chirag Paswan अपना दावा ठोक रहे हैं, तो क्या लग रहा है इसके कारण विवाद बढ़ेगा एनडीए में?
देखिए, पहला बात तो ये कि कोई भी आदमी अपना जीता हुआ सीट नहीं छोड़ता है, वो कुछ भी कोशिश कर लीजिए वेद बाबू, वो अपना एड़ी से लेकर चोटी तक जोर लगाता है कि हम नहीं छोड़ेंगे। अब इसमें दो बात है, पहला तो Chirag Paswan राफ साफ हो गए थे दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव में, इस बार Chirag Paswan का हंड्रेड परसेंट विनिंग रेशियो है, खूब चर्चा हो रहा है कि पांच में पांच, पांच में पांच, मोदी जी हनुमान है तो ये है, पता नहीं क्या क्या है, छोड़ दीजिए बात। बीस में तो राप साफ हो गए थे और बीस, बीस में वो जदयू को राप साफ कर भी दिए थे। तो पहला तो मुद्दा यहीं फंस जाएगा कि Chirag Paswan जब मांगेंगे उनतीस सीट पचास सीट जो चल रहा है खबरों में, तो वो पागल हो जाएगा आदमी। और उस वक्त नीतीश कुमार चोटिया देंगे Chirag Paswan को कि भाई इनको सीट मत दीजिए, हम ही को दूसरी दे दीजिए, इनको हटा दीजिए। पहला बात। दूसरा बात ये कि देखिए भाजपा नीतीश कुमार से उब चुकी है, कोई कितना भी कह ले कि नहीं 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 मोदी जी भाजपा को मानते हैं, चाहे एनडीए गठबंधन बिहार में ठीक है, हम पर्सनली इस बात को जब से गौर कर रहे हैं पिछले दस बारह सालों से, तो एनडीए गठबंधन कहीं भी ठीक नहीं है। आप अगर उसको मंत्रालयों के बंटवारा से शुरू करिए या फिर आप नीतीश कुमार के फेवरेट अफसर का तबादला देखिए बीजेपी मंत्री के पास कैसे हो जाता है, तो तमाम चीजें हैं। अब भाजपा बस इतना चाहती है कि हम कैसे भी अपना गोटी सेट करें, और भाजपा का गोटी यह है कि हमको कैसे भी ज्यादा से ज्यादा विनिंग सीट लाना है। और भाजपा इस बात का सर्वे करवा रही है कि कौन कौन से सीट पर मेरा प्रतिशत ज्यादा है, प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग ज्यादा है। अगर प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग ज्यादा है तो भाजपा अपना जान लगा देगी कि वो सीट उसको मिल जाए, ताकि नीतीश कुमार कभी भविष्य में भागते हैं तो फिर जोड़ घटाव करके भाजपा अपना सरकार कम से कम बचा सके। भाजपा का सीधा सीधा सोचना यही है। अब नीतीश कुमार इस बात पर, नीतीश कुमार क्या कोई भी इस बात पे अग्री नहीं करेगा, क्योंकि अगर कोई सीट जदयू जीती है, भाजपा मांगेगी तो नीतीश जी पूछेंगे ना कि कौन से बेसिस पे दे दे आपको, हम हमारा पार्टी जीता हुआ है, हमारा कैंडिडेट जीता हुआ, आपको क्यों दे हम। लेकिन भाजपा के दिमाग में ये चल रहा है कि हम कैसे भी वो सीट ले ले कि हम जहां पे मेरा जीत का प्रतिशत का चांसेस ज्यादा है, और अगर हम जीत गए तो नीतीश कुमार का भविष्य में पलटी मारते हैं या नीतीश कुमार कुछ आनाकानी करते हैं तो हम लोगों को कम से कम दिक्कत ना हो। Chirag Paswan भी यही चाह रहे हैं। Chirag Paswan पचास को सीट मांग रहे हैं, वो नहीं लेंगे पचास सीट, आप देख लीजिएगा। लेकिन वो इसीलिए प्रेशर बना रहे हैं कि पचास सीट में से भाजपा और जदयू उनको बोल दिया ठीक है जाओ दस गो चुन लो, जाओ पांच गो चुन लो, तो इस हिसाब से खेल होगा। अब देखिए भविष्य की बात है, कब कैसे क्या होता है।
Chirag Paswan का जिक्र हो रहा है तो हमको याद आ रहा है कि बिहार विधानसभा के लिए वो 50 सीटों का दावा कर रहे हैं। इससे पहले झारखंड विधानसभा में भी बहुत सीट मांग रहे थे। तो क्या लगता है कि लोकसभा चुनाव में 100 परसेंट स्ट्राइक रेट लाने का Chirag Paswan का कॉन्फिडेंस बढ़ गया है या फिर ये भी प्रेशर पॉलिटिक्स का हिस्सा है?
प्रेशर पॉलिटिक्स ही हमको लगता है। देखिए आप एक बात समझिएगा, देखिए हम जैसे अगर कोई ये बोले कि Chirag Paswan को ही टिकट क्यों दिया गया, तो पहला बात Chirag Paswan को जनरल कैटेगरी का सीट नहीं मिला है। दूसरी बात कि Chirag Paswan का वोट बैंक है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन Chirag Paswan का इतना वोट बैंक नहीं है कि वो वहां पर जाकर जीत जाए। Chirag Paswan वो आदमी है जो कहते हैं कि ना खेलब ना खेले देव, खेलवे बिगाड़ देव, वो ये है। मतलब वो जदयू के साथ क्या कर लिए 2020 में अगर Chirag Paswan का इतने वोट था तो Chirag Paswan दस गो सीट अपना विधानसभा में ले आते, इतना आदमी को चुनाव लड़वाए, लेकिन क्या उनका जीता? एक जीता वही जदयू में चला गया। इससे क्या मालूम चलता है? इससे मालूम चलता है कि Chirag Paswan, मुकेश सहनी, उपेंद्र कुशवाहा, Jitan Ram Manjhi, रामविलास पासवान जी, रामदास अठावले जी, पूरे देश में ऐसे नेताओं को जोड़ लीजिए, ये लोग वही है कि ना खेलब ना खेले देव, खेलवे बिगाड़ देव। तो वो चाहते हैं क्या कि हम खेला बिगाड़ देव। अब बड़ी बड़ी पार्टियां सोचती है कि अगर इनको पांच सीट दे दें हमको दस सीट कम का नुकसान हो तो इनको दे ही दो, तो वो वाला लेवल का इन लोग का पॉलिटिक्स है। तो पॉलिटिक्स इनका सिर्फ इतना है कि हमको कुछ बढ़िया मतलब दस सीट मिल जाए, ठीक है, दस सीट ज्यादा उनको मिलने वाला है नहीं, और दस सीट मिल जाएगा, दस सीट वो जीत जाएंगे विधानसभा में, बहुत खुश हो जाएंगे, उससे ज्यादा उनका कुछ होने वाला नहीं है। वो जानबूझकर माहौल बना रहे हैं। स्ट्राइक रेट का जो बात है वो ये है कि वो मोदी फैक्टर पे जीते हैं और थोड़ा बहुत उनका वोट था तो उतना ही वोट भाई साहब पशुपति पारस का भी था। भाजपा ने आपको चुना क्योंकि आपका भविष्य ज्यादा है, आपके पास उम्र है, आप यंग हैं, आपके पास लोग हैं, आपके पास एनर्जी उनसे ज्यादा है, वरना ऐसा नहीं है कि किसी और को मिलता तो वो हार जाता। तो मिला जुला के हिसाब किताब वही है, प्रेशर का खेल चल रहा है, जो जितना प्रेशर बनाएगा उतना फक से सीट फेंक देगा और लेके आप चुनाव लड़ लीजिएगा, यही दिमाग है।
चलिए अंतिम प्रश्न ये कि एनडीए में जिस तरीके से सीटों को लेकर के खिंचातानी चल रही है, जिस तरीके से प्रेशर पॉलिटिक्स खेला जा रहा है, इससे क्या लग रहा है कि टूट की भी गुंजाइश नजर आ रही है अगर कोई अड़ जाता है तो?
कुछ भी हो सकता है। एक तो राजनीति में कैसे कहते हैं कि नहीं हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन देखिए सामंजस्य बिठाना एनडीए को अच्छे से आता है। आप एनडीए मत कहिए, आप भाजपा कहिए। भाजपा वाले बहुत अच्छे से समझते हैं कि सामंजस्य कैसे बैठाया जाए। पहली बार अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी जिन्होंने अपना पांच साल कंप्लीट किया था, ये बहुत बड़ी बात है। और गठबंधन की सरकार ने कंप्लीट कर दिया और कई बार कोशिश किया गया कि तोड़ दिया जाए, तो उन लोगों के खून में सामंजस्य बिठाना है हमको लगता है। दूसरा बात की देखिए, जदयू जाना चाहे तो वही बोले थे हम पिछले भी, जदयू जब नीतीश जी बयार हैं वो बह जाते हैं, हवा बहती है कि बहता हवा बह, गांव में लोग कहता था। तो नीतीश जी अगर जाना चाहे तो फिर तो बात ही खत्म हो गया, वहां सामंजस्य काम नहीं आता है। नीतीश एगो सुने थे हम, नीतीश जी को सर्वे भी करवा रहे हैं कि जदयू के आरजेडी के साथ चुनाव लड़ना सही है कि भाजपा के साथ, ये सुने हैं हम। और अगर अब रिजल्ट अभी नहीं आया है, अब जब उस सर्वे का नीतीश जी के पास बहुत न, अरे मुख्यमंत्री चाहे तो ना, आपने ही सुने होंगे आरोप लगा था दिल्ली में कि विपक्ष के मोबाइल टैप हो रहा है, पेगासस वायरस आया था वो पेगासस, तो वही बात है। तो वो सर्वे करवा रहे हैं, आंतरिक सर्वे, कि हमको चुनाव कहां से लड़ना चाहिए, भाजपा के साथ या आरजेडी के साथ। तो अगर कोई आदमी भागना ही चाहे तो उसको कोई रोक नहीं सकता है, लेकिन अगर कोई दिक्कत हो तो हमको लगता है कि वो मैनेज हो जाएगा, मतलब मैनेजमेंट ये लोग का ठीक ठाक है। और हमको लगता है कि इस बार Chirag Paswan जितना भौकाल में है वो उतना दिक्कत नहीं करेंगे, काहे कि उनको बीस में बात समझ में आ गया है। प्लस एक उनको उनको ऐसा ना, ना लग रहा हो कि वो हट जाएंगे, पांच गो सीट चल जाएगा तो मोदी की सरकार गिर जाएगा, तो ऐसा कुछ होने वाला है नहीं। तो इस बात के लिए भी Chirag Paswan समझ समझ, समझ चुके हैं, इतना समझदार हो गए हैं, तो कुछ ज्यादा होने वाला नहीं है। बस नीतीश जी का डर है कि उनका सर्वे उर्वे आ गया, चाहे उनका दिमाग घूम गया, तो उनको फिर कोई मैनेजमेंट नहीं। जैसे उनको भाजपा कहे कि आप दो सौ सीट पर लड़िए और हम तैंतालीस पे लड़ेंगे, तो भी वो नहीं रुकेंगे, चल जाएंगे, जाना होगा तो। तो नीतीश जी स्वयंभू हैं, वो स्वयं के मालिक हैं, स्वयं भगवान हैं, वो स्वयंभू हैं, वो अपने हिसाब से तय करेंगे। बाकी भाजपा चिराग उराग मांझी मांझी तो साथ रहने वाले हैं और इस बार परफॉर्मेंस ठीक ठाक भी हो जाएगा।
चलिए, आप इन लोगों के बारे में क्या सोचते हैं, एनडीए के सीट बंटवारे को लेकर के आपके मन में क्या चल रहा है, अपनी राय कमेंट करके हम तक भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।